आइए आपका स्वागत है मेरे इस चैनल में देखें और सीखे the knitting channel में। देखिए मैं आज आपके लिए फिर से एक स्वेटर डिज़ाइन लाई हूँ। देखिए कुछ इस तरह से ये बनेगा। ये लहरदार डिज़ाइन है, देख सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। आप बेबी स्वेटर में बनाएं, लेडीज़ स्वेटर में बनाएं, काडिगन में बनाएं, ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। और बैक साइड से ये कुछ इस तरह से लगेगा। ये baby blanket में भी डाल सकती हैं। देखिए तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए ये एक डिज़ाइन जो है ये नौ फंदों का बनता है। तो नौ के हिसाब से लेंगे हम इसे फंदे और एक फंदा एक्स्ट्रा लेंगे हम, जिसमें हम इसे जाली डालते हैं। तो मैंने यहाँ थर्टी एट फंदे डाले हुए हैं। तो इसकी सिलाई जब आप फंदे डाल लें, फंदे डालने के बाद बॉर्डर बनाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए ये बॉर्डर का कटिंग खुद ही आ जाता है। तो हम इसमें सिलाई डालने के बाद इसमें फंदे, जितने भी आप फंदे डाल रहे हैं, फंदे डालने के बाद मैं शुरुआत से बताती हूँ आपको। ये सोचिए कि मेरे ये फंदे हैं, पहला फंदा, उसके बाद हम यहाँ से अब दूसरी कलर जोड़ेंगे। अब इन सारों फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। पहली लाइन सारा फंदा उल्टा, इस तरह से सारे फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। मैं यह बता देती हूँ आपको, ये पहली लाइन हम उल्टा बुनेंगे, फिर दूसरी लाइन हम सीधा बुनेंगे इस साइड, फिर तीसरी लाइन हम उल्टा बुनेंगे और चौथी लाइन फिर हम उल्टा बुनेंगे। सॉरी, पहली उल्टी, उसके सीधी, फिर उल्टी, फिर सीधी, और पांचवी लाइन जब हम उल्टी आएंगे यानी उल्टा साइड, उसमें हमें ये डिज़ाइन डालना है। तो चलिए मैं ये लाइन करके बताती हूँ आपको। तो देखिए हमारा ये फंदे डालने के बाद पहला सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम आ गए रॉन्ग साइड। रॉन्ग साइड हमारी सारी सिलाई सीधी जाएगी, सारे फंदों को हम सीधा बुनेंगे इस तरह से, सारे फंदों को सीधा बुनेंगे। मैं ये लाइन आपको नहीं बताऊंगी, आप इसी तरह से सीधा करें। चलिए तो सीधा करके बताती हूँ। और उसके बाद सीधा करने के बाद ये लाइन पूरी लाइन सीधी आएगी आपकी, उल्टी साइड से पूरा उल्टी आएगी, फिर सीधे साइड से सीधी आएगी, और जब हम पांचवी सिलाई पे आएंगे उल्टे साइड, तब हमारी ये डिज़ाइन डलेगी। तो चलिए मैं ये चार राउंड करके मैं बताती हूँ आपको।
तो देखिए हमारी ये चौथी लाइन कंप्लीट हो गई, हम आ गए पांचवी लाइन पे। देखिए इधर से हमारी सीधी लाइन है और इधर उल्टी है, तो जिधर हम उल्टा करेंगे उधर से ही हमारा ये डिज़ाइन डलेगा। अब हम आ गए पांचवी साइड, रॉन्ग साइड, तो हमारा ये रॉन्ग साइड में ये डिज़ाइन डलता है। इसमें क्या करना है हमें, देखिए ध्यान से, पहले फंदे को हम इस तरह से उतारेंगे, पहला फंदा हम इस तरह से उतारेंगे, धागा अपनी ओर लाएंगे इस तरह से, और यहाँ हमें धागा अपनी ओर ला के यहाँ जाली बनानी है इसमें, इस तरह से ये जाली बन गई। उसके अगले वाले फंदे को हमें सीधा बुनेंगे। देखिए एक फंदा हमने बिना बुने उतारा, धागा अपनी तरफ किया, जाली बनाया और एक सीधा बनाया। अब हमें क्या करना है, अब दो दो फंदों को एक साथ बुनना है। तो इसे क्या कैसे बुनेंगे हम, देखिए ये जो फंदा है, ये पहला फंदा का धागा में से उतारेंगे और इसे घुमा के इस तरह से चढ़ा लेंगे इसमें, और इसे हम पीछे की ओर से सिलाई करेंगे। देखिए इधर से, देखिए पीछे की ओर सिलाई डाल के हम इसमें सिलाई करेंगे, इसमें इसकी बुनाई करेंगे इस तरह से। ये देखिए अब ये जो दो फंदे हैं ये दोनों को हम इस तरह से सिलेंगे, जैसे नॉर्मली हम इसे बुनते हैं, इसे आगे की ओर से सिलेंगे। देखिए तो देख सकते हैं एक इधर से जा रहा है और एक इधर से, इसी तरह से बनना है। और अगले दो फंदों को हम क्या करेंगे, नॉर्मली सीधा सीधा बुन लेंगे। देखिए एक और ये दो, दो फंदे बुनने के बाद हमें अब जाली डालनी है। दो फंदों में अब हम जाली डालेंगे। दो फंदों को हमने, एक फंदे को हमने उल्टा बुना, देखिए एक फंदे को हमने उतारा, फिर एक फंदे में हमने जाली डाली, एक सीधा बुना और दो दो फंदों को हम एक साथ बुनाई किए, जो सीधा एक बार हमने पीछे की तरफ से बुना, एक बार आगे की तरफ से। दो फंदों को हम नॉर्मली सीधा बुन लिए हैं। और अब जो है देखिए अब दो फंदों में हमने फंदे जाली देनी है। धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक जाली, धागा अपनी ओर, ये दो जाली। अब इसके बाद क्या करना है हमें, फिर इसी तरह से करेंगे। ये वाले धागे को हम इस तरह से खोलेंगे और इसे घुमाते हुए इसे इस सिलाई पे चढ़ा लेंगे और इसे पीछे की ओर से सिलेंगे इस तरह से, पीछे की ओर से सिलेंगे और इन दोनों को एक साथ हम इधर से सिलेंगे।
इस तरह से। और फिर दो फंदों को हम सीधा बुनेंगे। जब इस तरह से दोनों दोनों फंदों को एक साथ बुन लेंगे तो नॉर्मली दो फंदे हम सीधे बुनेंगे इस तरह से, एक और ये दो। उसके बाद फिर हम धागा अपनी ओर करेंगे और दो फंदों में जाली डालेंगे, एक, फिर धागा अपनी ओर, ये दो। बहुत ही आसान डिज़ाइन है, सिर्फ समझ जाएं एक बार तो बहुत ही आसान लगेगा। फिर हम इस फंदे को खोलेंगे और इधर से घुमाएंगे और पीछे की ओर से इसे इधर से बैक तरफ से इसे सीधा बुन लेंगे और दो फंदों को फ्रंट साइड से सीधा बुनेंगे। अब दो फंदे को नॉर्मली सीधा बुनेंगे, एक और ये दो। दो फंदे नॉर्मल बुनने के बाद फिर हम धागा अपनी ओर करेंगे और दो फंदे में जाली डालेंगे, एक, फिर धागा अपनी ओर और ये दो। जाली डालने के बाद फिर हम इस फंदे को हम क्या करेंगे, फिर इस तरह से खोलेंगे। ध्यान रहे जाली डालने के बाद ही हम दो फंदों को एक एक साथ करके बुनेंगे। ये बैक साइड से हम इसे बुनेंगे इस तरह से। फिर ये दो फंदों को फ्रंट साइड से बुनेंगे। इन दोनों को बुनने के बाद फिर क्या करना है हमें, जब दो दो फंदे बुन लेंगे तो नॉर्मली फिर दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक और ये दो। सीधा बुनने के बाद फिर हम धागा अपनी ओर करेंगे और दो फंदों को में हम जाली डालेंगे, एक और ये दो। जाली डालने के बाद अब हम क्या करना है, हमारे पास तीन फंदे बच गए तो ये जो पहला फंदा है फिर हम इस तरह से घुमाएंगे और इस पे चढ़ा लेंगे इस तरह से। इसे बैक साइड से हम इस तरह से इसे सीधा बुन लेंगे। देखिए इस तरह से सीधा बुन लेंगे और हमारे पास नॉर्मली एक फंदा बच गया तो इसे हम इस तरह से सीधा बुन लेंगे। तो ये हमारी पूरी लाइन कंप्लीट हो गई। अब हम आएंगे बैक साइड। बैक साइड हमें सारे फंदों को उल्टा ही बुनना है। तो चलिए मैं उल्टा लाइन ये पूरे करके मैं बताती हूँ। अब जब हम ये डिज़ाइन डाल रहे हैं तो सारी लाइनें हमारी उल्टी ही आएगी। तो चलिए मैं ये उल्टी लाइन करके बताती हूँ आपको। तो देखिए हमारी ये डिज़ाइन डालने के बाद उल्टी लाइन कंप्लीट हो गई। ये हमारी सिक्स रो थी। अब हम आ गए सेवेंथ रो में। अब सेवेंथ रो में हमें डिज़ाइन डालना है। ये हमारे फिफ्थ रो में डिज़ाइन डलेगी, फिर सेवेंथ रो में डिज़ाइन डलेगी और नाइन्थ रो में डिज़ाइन डलेगी। उसके बाद फिर हमारी दूसरी, अगर दूसरे कलर जोड़ना चाहते हैं तो ग्यारहवीं लाइन में से फिर आप इस तरह से शुरू कर दें शुरू से, उसके बाद ये डिज़ाइन डलेगी। तो चलिए अब हम सातवीं लाइन की डिज़ाइन डालते हैं।
ध्यान से देखिए, फिर उसी तरह से हम करेंगे। एक फंदा हम इस तरह से उतारेंगे, धागा अपनी ओर करेंगे इस तरह से, और ये पहले फंदे को हम जाली बना लेंगे और नॉर्मली एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब दो दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, लेकिन ये पहला फंदा इस तरह से घुमाएंगे और पीछे की ओर से इसे, पीछे की ओर से इसे सीधा बुनेंगे। अभी दो फंदों को इधर से सीधा बुनेंगे। अब नॉर्मली दो फंदों को देखिए, यहाँ आपको दिख रहा होगा जाली, तो ये जो दो फंदे हैं, ये और ये, ये फंदे और ये फंदे हमें सीधे बुन लेने हैं, एक और ये दो। अब हम आ गए जाली पे, देखिए जाली दिख रही होगी आपको, और ये बीच वाली जो लाइन है हम इसमें जाली डालते हैं। जो हमारी ये इधर जो होल दिख रही है, इस साइड में जो फंदे आते हैं हम उसे बुन लेंगे, लेकिन जो ये बीच वाली होती है इसमें हम डिजाइन फंदे डालते हैं और इसमें फंदे डालते हैं, बढ़ाते हैं फंदे। तो अब हम क्या करेंगे, धागा अपनी ओर करेंगे, ये एक फंदा हमने बढ़ाया और ये दूसरा फंदा बढ़ाया। अब नॉर्मली हम उसी तरह से करेंगे, फिर ये फंदे को इस तरह से घुमाएंगे और बैक साइड से सीधा बुन लेंगे, दो फंदों का एक फंदा कर देंगे। अब ये दोनों को इस साइड से दो फंदों को एक साइड से बुनेंगे सीधा। अब नॉर्मली दो फंदे फिर आ गए, देखिए एक दो, दो फंदों को सीधा बुन लेंगे, एक और ये दो। फिर हम आ गए जाली में, देखिए ये धागा अपनी ओर करेंगे और इसे जाली बुन लेंगे, एक, इसे एक फंदा बढ़ गया, फिर दूसरा जाली, दो फंदे बढ़ गए। फिर हम उसी तरह से करेंगे, दो फंदे बढ़ जाने के बाद फिर हम दो दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, इसको इस तरह से चढ़ाएंगे, बैक साइड से हम इसे सीधा बुन लेंगे, दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, फिर ये दो फंदों को एक साथ बुनेंगे। अब दो फंदे नॉर्मली बुन लेंगे, एक फंदा सीधा, दूसरा फंदा सीधा। फिर हम आ जाएंगे जाली में, धागा अपनी ओर करेंगे, ये एक जाली बनाया हमने, फिर धागा अपनी ओर करेंगे, ये दूसरा जाली बनाया हमने, फिर फंदों को, क्योंकि है जाली, जाली जब हमारी बढ़ती है तो एक फंदा हमारा बढ़ जाता है, तो अभी इसीलिए हम ये दो दो फंदों को एक साथ बुनते हैं ताकि ये जो हमने इधर बढ़ाया है इधर ये घट जाए। फिर देखिए हम उसी तरह से करेंगे, ये जो पहला फंदा है इसे हम उतार के सिलाई में इस तरह से घुमाते हुए चढ़ाएंगे और बैक साइड से इसे सीधा बुनेंगे, दो फंदों को एक साथ। फिर ये और ये, ये फंदे और ये फंदे दोनों को एक साथ इधर से बुनेंगे।
फिर नॉर्मली दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक और ये दो। फिर देखिए हमारा जाली आ गया, फिर धागा हम अपनी ओर करेंगे, एक जाली, फिर धागा आगे करेंगे, ये दो जाली। हमारे पास तीन फंदे बच गए, एक दो तीन। देखिए हमारे पास तीन फंदे बच गए, एक दो तीन। तीनों फंदों को अब हम क्या करेंगे, ये पहला वाला फंदा हम इस तरह से घुमाएंगे और इस पे चढ़ाएंगे इस तरह से, और दो फंदों को पीछे की ओर से इसे सीधा बुन लेंगे इस तरह से, और लास्ट वाला फंदा इधर से घुमाते हुए इसे इस तरह से सीधा बुन लेंगे। ये हमारी सातवीं लाइन कंप्लीट हो गई, यानी सेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब हम आ गए एट रो में। एट रो हमारी सारी उल्टी ही जाएगी, इस तरह से सारी आप उल्टी बना लें। पूरी लाइन आपको सारी उल्टी बनानी है। तो चलिए मैं करके बताती हूँ। तो देखिए हमारा ये एट रो कंप्लीट हो गई। अब हम आ गए नाइन्थ रो में, यानी फ्रंट साइड। अब हम फिर से डिज़ाइन डालेंगे इसी तरह से, एक उल्टी एक सीधी। पहली लाइन जब आप फंदा बना लें, जब आप सिलाई पे फंदा डालती हैं तो पहली सिलाई हम उल्टा बुनेंगे, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा। तो ये हमारी चौथी लाइन पूरी हो जाएगी। पांचवी लाइन में फिर हम डिज़ाइन डालेंगे। छठी लाइन हमारी उल्टी आएगी। सातवीं लाइन में फिर हम डिज़ाइन डालेंगे। आठवीं लाइन हमारी फिर उल्टी आएगी और नौवीं लाइन में फिर हम डिज़ाइन डालेंगे। देखिए फिर से एक बार मैं बता देती हूँ आपको। पहला फंदा हम इस तरह से उतार लेंगे, धागा अपनी ओर करेंगे और ये पहला फंदा में हम जाली डालेंगे इस तरह से, इस तरह से जाली डालें। फिर अब हमें क्या करना है, दो फंदों को, सॉरी एक फंदा हमने जाली डाला, नॉर्मली अब एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। अभी दो फंदों को हम एक साथ बुनेंगे, इस फंदे को हम इधर घुमा लेंगे देखिए, और इसे बैक साइड से हम इसे सीधा बुनेंगे और इन दोनों को हम फ्रंट साइड से सीधा बुनेंगे एक साथ। अब हमें क्या करना है, अब दो फंदे नॉर्मली बुनेंगे। देखिए यहाँ दिख रहा है आपको, एक दो, ये और ये फंदे हम नॉर्मली सीधा बुनेंगे, एक फंदा और ये दूसरा फंदा। जब आप बुन लेंगी तो खुद ब खुद डिजाइन पता चल जाएगा। पहली लाइन में थोड़ी तकलीफ होगी। देखिए अभी ये हमारा जाली आ गया, देख सकते हैं। अब बीच वाली लाइन पे हम धागा अपनी ओर करेंगे और यहाँ डिज़ाइन डालेंगे, यहाँ सॉरी यहाँ हम जाली डालेंगे। ये हमारा एक जाली, धागा अपनी ओर, ये दूसरी जाली। जाली डालने के बाद फिर हमसे वैसे ही करेंगे, ये फंदे को हम इस तरह से घुमाएंगे और बैक साइड से दो फंदों को एक साइड बुन लेंगे और फिर इस दोनों फंदों को इस साइड से हम सीधा बुन लेंगे।
दो दो फंदों को एक साथ बुनने के बाद फिर नॉर्मली हम दो फंदे सीधे बुनते हैं। एक फंदा सीधा, ये दूसरा फंदा सीधा, फिर धागा अपनी ओर करेंगे। फिर देखिए यहाँ जाली आ गई, फिर हम जाली डालेंगे, एक जाली, फिर धागा अपनी ओर, ये दूसरी जाली। फिर हम उसी तरह से करेंगे, ये फंदों को हम फिर से खोलेंगे और इस पे चढ़ाएंगे ये सिलाई पे, और बैक साइड से इसे सीधा बुनेंगे और इन दोनों को फ्रंट साइड से सीधा बुनेंगे, दोनों को एक साथ। अब नॉर्मली फिर देखिए एक फंदा सीधा, ये दूसरा फंदा सीधा। अब देखिए हमारी जाली आ गई। फिर धागा अपनी ओर करेंगे और यहाँ हम जाली डालेंगे। ये एक जाली डाला हमने, धागा अपनी ओर करेंगे, ये दूसरी जाली डाला हमने। फिर हम उसी तरह से करेंगे, ये जो फंदा है इसको इधर से घुमाएंगे और दो फंदों को एक साथ बुनेंगे बैक साइड से। फिर ये दो फंदों को एक साथ बुनेंगे इस तरह से। फिर नॉर्मली दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक सीधा फंदा और ये दूसरा सीधा फंदा। फिर धागा अपनी ओर, फिर देखिए जाली आ गई हमारी, एक जाली डाला हमने, धागा अपनी ओर, ये दूसरी जाली डाला हमने। फिर हम ये जो फंदा है देखिए तीन फंदे बचे हुए हैं, इसको इधर से घुमाएंगे और दो फंदों को एक साथ बुन देंगे इस तरह से। ये हमारा बन गया और ये वाली इधर से बुनेंगे। देखिए तो ये इस तरह से कंप्लीट हो गई। और बैक साइड से सारे फंदे हमारे उल्टे आएंगे, देखिए इधर से उल्टे आएंगे। और फिर जब हम ये टेंथ, ये नाइन रो हमारी कंप्लीट हो गई। अब टेंथ रो में हम सारी उल्टी करेंगे। फिर जब हम एलेवेंथ रो आएंगे उसमें हमें क्या करना है, सारे फंदों को शुरुआत से करेंगे, जैसे हमने ये फंदे डालने के बाद किए थे। पहली लाइन उल्टी, फिर सीधी, फिर उल्टी, फिर सीधी, फिर उल्टी, फिर पांचवी लाइन में फिर हमसे यही रिपीट करेंगे ये डिज़ाइन। तो चलिए बनाइए, कैसा लगा ये डिज़ाइन हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि मैं फिर कुछ नया वीडियो लेके आऊँ आपके सामने। Thank you.